जै माता दी आपने ये मांत्र तो जरूर सुना होगा लेकिन इस मांत्र का मेनिंग क्या है आईए जानते हैं इस मांत्र में जयनती का मतलब है सबसे महान जो सबसे बड़ी शक्ती होती है मंगला वो है जो हमें जानम और मरन के चक्र से मुट्टी दिलाती है कालीमा वो है जिन में प्रले के समय पूरो ब्रहमान एक हो जाता है भद्रकाली में भद्र का मतलब होता है जेंटल या फिर सौमे तो भद्रकाली के रूप में मां हमें सुक शान्ती और संपत्ती प्रदान करती है कपाली में तपाल का मतलब होता है स्कल स्कल हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करता है वैसे ही मा कपानली हमारे मन और बुद्धी को प्रोटेक्ट करके रखती है दुर्गा वो है जो दुर्गती, दुरभागय और दर्रिद्रता का नाश करती है शमा मतलब हमसे गल्टी हो गई है तो हे मा हमारे पापों और हमारे अप्रादों को शमा करो शिवा शिवा नाम बना है शिव और आ से जैसे कि मा शिव भगवान का अधार है वैसे ही मा हमारा भी अधार बने ध्रती का मीनिंग होता है धारर करने वाली रचना करने वाली और सब चीजों का निर्मान करने वाली स्वाहा, असोसीट किया जाता है अगनी से, क्योंकि अगनी का खुद का प्रकाश होता है, वैसे ही मा स्वैन से प्रकाशित होती है, स्वधा का मीनिंग होता है, खुद के सोभाव में स्तिथी रखना, नमोस्तुते, मतलब मैं आपको नमन करती हूं, जै माता दी, राधे, रा चैंक यू